अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. मैं हूं Rehan Iqbal एंड इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं JK NEET expected cut off 2024 के बारे में। बहुत सारी टेक्स्टेज आई मेरे को क्योंकि थोड़ा ना मार्केट में ये र्यूमर चल रही थी, मतलब फॉर एग्जांपल बहुत सारे स्टूडेंट्स 650 प्लस एंड ऑल। तो मैंने ऑथेंटिक डेटा कैलकुलेट करने की कोशिश की, कोचिंग से डेटा मेरे पास ऑलरेडी था, थोड़ा डेटा डिलीट हो गया था और बहुत सारा काम करने के बाद और थोड़ा डेटा मेरे को गूगल फॉर्म से मिला, तो वो सारा डेटा कलेक्ट करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और होपफुली आपको इस वीडियो के एंड तक सारा समझ आ जाए। तो ये पिछले साल का सीट मैट्रिक्स है, तो according to this seat matrix one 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 thousand and thirteen seats है। तो हम आगे चलते हैं, अब one one thousand and thirteen seats है, तो हम आगे चलते हैं। एनएमसी ने जो आठ सीट्स जीएमसी जम्मू में रेस्टोर की है, इससे पहले मैंने ये बताया था कि ओपन मेरिट बॉयज़ और ओपन मेरिट गर्ल्स को कितनी कितनी सीट्स मिलेंगी अकॉर्डिंग अकॉर्डिंगली। तो मसला ये है कि अब मेरे को लगता है जीएमसी जम्मू में ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी थ्री मैंने बोला था, अब मेरे को लगता है twenty four twenty four for this year. And twenty six बच्चे आई क्यू में पार्टिसिपेट किया था पिछले साल, जिनका ज़्यादा स्कोर था, ट्वेंटी सिक्स से ज़्यादा नहीं किया था, बट जो टॉप में थे उनमें से ट्वेंटी सिक्स ने पार्टिसिपेट किया था। तो हम इसी को ना थोड़ा बेसिक मार्क लेके चलेंगे, मार्क लेके चलेंगे। तो आप ये देखिए, फॉर एग्जांपल एट सीट्स मतलब जीएमसी जम्मू में ऐड हो चुकी, जीएमसी जम्मू में ऐड हो चुकी है, रेस्टोर हो चुकी है इस साल। तो हम आगे चलते हैं, तो लाइक this twenty seven पिछले साल जम्मू में भी थी, श्रीनगर में भी थी। तो इसका मतलब है जो शायद शायद मेरे को लगता है जो ये आठों सीट्स हैं, आठों सीट्स स्टेट में ऐड हो जाएंगी। तो ये आठ सीट्स मेरे ख्याल से स्टेट में ऐड हो जाएंगी, मे बी एक लद्दाख को मिल जाए या आठों बज आठों सीधे स्टेट में आ जाए एंड दो मिल जाएंगी ओपन मेरिट को और बाकी छः मे बी अदर कैटेगरीज़ को, छः जो पाँच छः कैटेगरीज़ वहाँ पर होंगी। तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः कैटेगरीज़ है, तो आप मान के चलो एक एक सीट इनकी इनकी इंक्रीज़ आप कर लो, तो ये इंक्रीज़ होके इनकी एक एक सीट इंक्रीज़ होगी, ओपन मेरिट की दो सीट्स इंक्रीज़ होगी, तो मे बी ऐसे ही कारवां चलेगा। और पी ये पी डब्ल्यू डी और बाकी चीज़ें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशंस आपको दिखा रहा हूँ मैं। तो वन थाउजेंड एंड थर्टीन सीट्स थी और फोर्टी वन लद्दाख के लिए माइनस हो रही थी, तो हम एज्यूम करते हैं वन थाउजेंड थर्टीन प्लस हम करते हैं एट, वो होता है one thousand and twenty one seats. One thousand and twenty one seats minus हम करते हैं फोर्टी वन सीट्स, तो वो लगभग होता है नाइन हंड्रेड एंड एटी सीट्स। तो आप देख लीजिए नाइन हंड्रेड एटी सीट्स थी, नाइन हंड्रेड एटी सीट्स में जो ये बाकी कारवां है, बाकी कारवां चलेगा नाइन हंड्रेड एटी सीट्स का। तो और मैं और कैलकुलेशन नहीं करना चाहता, मतलब और कैलकुलेशन मैं आपको दिखाता हूँ करके, मैं आपको ऐसे अजम्पशंस बताता हूँ कि 189 सीट्स लग रहा, मतलब 188 88 सीट्स लग रही है ऐसे कि ओपन मेरिट के लिए होगी बॉयज़ एंड गर्ल्स रेस्पेक्टिवली, ये लगता है कि 376 होगी। तो आप मान के चलिए 185 टू 190 सीट्स होंगी। तो हम लोएस्ट एंड, मतलब इसी एंड पे रहते हैं कि 187 ही रहे, वर्स्ट के सिनेरियो लेके चलते हैं हम। तो द थिंग इज़ ऐसे देखिए, मतलब फॉर एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ, फॉर एग्जांपल हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन कैसे चलता है। 97 सीट्स है आरबीए की, मतलब चार परसेंट पी डब्ल्यू डी मतलब चार सीट्स, three percent C D P मतलब तीन सीट्स, वन परसेंट जे के पी एम मतलब एक सीट, टू परसेंट सपोर्ट्स मतलब दो सीट्स। तो यहाँ पर जो जो दस सीट्स है ये माइनस होके आ जाएंगे एट्टी सेवन सीट्स और forty three boys and forty four girls, यहाँ वाइस वर्सा ऐसे ही चलेगा ये। मैं आपको अब और एक चीज़ दिखाने दिखाना चाहता हूँ। तो आप देखिए मैंने जो कैलकुलेशंस की है, देखिए आप, मैं जाता हूँ इधर। तो देखिए फॉर एग्जांपल ये जो मेरा डेटा है, मेरे पास जो डेटा है, मैं यहाँ से ओवरऑल भी चेक करके बता देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हैं कि जो ये है JK-NEET का कट ऑफ ओवरऑल जितने भी बच्चे आ रहे हैं, जितना डेटा मेरे पास है, देख देखिए बच्चों का नाम है क्योंकि कोचिंग सेंटर्स में मेंशन था। एक एक बच्ची ऐसी थी कि जिसने बोला कि जिसने निर रखा था लिख के, तो उसके नाम के बदले मैंने थोड़ा सिंबल रख दिया और उसका नाम भी पता था तो मैंने नाम मेंशन नहीं किया तो कोड लिख दिया। तो यहाँ पर है टू एट्टी सिक्स बच्चे हैं, टू एट्टी सिक्स बच्चे सिक्स हंड्रेड प्लस आ रहे हैं मेरे लिस्ट में। तो देखिए सिक्स हंड्रेड प्लस आ रहे हैं टू एट्टी सिक्स बच्चे, एंड टू एट्टी सिक्स बच्चों में से एटी थ्री गर्ल्स है, तो और एटी थ्री गर्ल्स हैं और टू हंड्रेड थ्री बॉयज़ है। तो हम ऐसे चलते हैं। तो हम पहले लड़ लड़कों का लेते हैं, लड़कियों का लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हम ये चीज़ मान के चलते हैं कि मतलब ऑल इंडिया कोटा में ऊपर शायद एक दो लड़कियां टॉप पे जो पार्टिसिपेट करें, तो हम मान के चलते हैं for example eighty eighty three eighty three eighty three plus girls, मतलब एटी थ्री गर्ल्स है आ रही है इस लिस्ट में सिक्स हंड्रेड प्लस, और कुछ और भी हो सकती है। तो हम ये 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 फॉर एग्जांपल अजम्पशन एक लगाए कि वन हंड्रेड टेन तक भी हो, वन हंड्रेड टेन गर्ल्स हो, six hundred thirty six hundred plus. And हम एक और चीज़ मानते हैं, सीटें कितनी है one hundred eighty seven. One hundred eighty seven में जब हम one hundred ten ten minus करेंगे तो वहाँ पर बचती है सेवेंटी सेवन। तो तीस मार्क्स पे जो तीस मार्क्स है उस पर आप सेवेंटी सेवन गर्ल्स रख सकते हैं। मैं बता रहा हूँ सिनेरियो ऐसे चलता है क्योंकि फीमेल्स का उतना ज़्यादा डेटा मतलब जो मैंने ये लिस्ट बनाई है, ये सिक्स हंड्रेड प्लस वाली है फ़िलहाल, तो सेवेंटी सेवन। तो मेरे को जितना लगता है कि लड़कियां यहाँ पर फाइव हंड्रेड सेवेंटी पे पूरी सेफ़ है एंड फाइव हंड्रेड सेवेंटी से नीचे भी कट ऑफ जा सकता है और पॉसिबल है। फाइव सेवेंटी से मेरे ख्याल से बहुत नीचे होगा, फाइव सेवेंटी से। तो ये ये चीज़ क्लियर हो गई। अब हम च, चलते हैं नीट का cut off, over overall NEET का कट ऑफ। अगर हम ए आई क्यू को या बाकी सारी चीज़ों को हम मान के चले कि कोई बच्चा ए आई क्यू में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, तो सिक्स हंड्रेड थर्टी प्लस, क्योंकि सिक्स हंड्रेड थर्टी हमने मार्क रखा है लड़कों के लिए, तो दो सौ चालीस बच्चे आ रहे हैं। देखिए आप दो सौ चालीस बच्चे आ रहे हैं, तो इन जो दो सौ चालीस बच्चों में वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स है लड़के और सिक्सटी फोर है लड़कियाँ। तो आप ये मान के चलिए कि वन हंड्रेड एटी सेवन सीट्स है और वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स इसमें लड़के आ रहे हैं। तो आप ये मान ये ये मान के चल सकते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल ग्यारह ग्यारह सीट्स यहाँ पर बचती है। हम ये मान के चल रहे हैं कि एक आध एक आध तो मतलब फॉर एग्जांपल ई डब्ल्यू एस से कोई होगा तो वो सीट रूल सेवनटीन के थ्रू नहीं लेगा, वो अपनी सीट लेगा। बाकी जो बाकी कैटेगरीज़ के है आएंगे कट ऑफ में ओपन मेरिट के, वो सीधे ओपन मेरिट की सीट लेंगे। तो हम मान के चलते हैं कि ग्यारह ग्यारह बच्चे ये है एंड कुछ और भी हो जाएंगे। अगर हम अज्यूम अज्यूम करेंगे कि ये नहीं होगा तो उस हिसाब से मेरे को लगता है कि ग्यारह सीटें अगर बच रही है तो मे बी कुछ और लड़के भी होंगे। ग्यारह, अब ग्यारह का ट्रिपल भी मतलब डबल कर लो, ग्यारह का डबल कर लो, तो ये लगता है मेरे को कि सिक्स हंड्रेड थर्टी फाइव के करीब अगर हम ए आई क्यू को कंसिडर ना करें तो हम और एक लिस्ट में अब अब जाएंगे। एक सेकेंड, अब हम और एक लिस्ट में जाएंगे सिक्स हंड्रेड थर्टी प्लस वाली लिस्ट में। सिक्स हंड्रेड थर्टी प्लस वाली लिस्ट ऐसी है, देखिए इसमें मैंने ए आई क्यू के जो छब्बीस बच्चे छब्बीस बच्चे पहले ही कैंसिल कर दिए। तो यहाँ पर टोटल सीट्स जो बन के आ रही है वो बन के आ रही है two hundred fourteen, two hundred fourteen seats आ रही है सिक्स हंड्रेड थर्टी वन प्लस। तो आप देख सकते सिक्स हंड्रेड थर्टी प्लस, क्योंकि सिक्स हंड्रेड थर्टी का बच्चा नहीं था तो ये यहाँ पर सिक्स हंड्रेड थर्टी वन ही है, सिक्स हंड्रेड थर्टी प्लस। तो आप मान के चलिए दो सौ चौदह आ रहे हैं एंड इसमें one hundred fifty four boys आ रहे हैं, वन हंड्रेड फिफ्टी फोर बॉयज़ आ रहे हैं। तो हम करते हैं वन हंड्रेड फिफ्टी फोर, हम आई मतलब ये ले जाएंगे वर्स्ट केस सिनेरियो। तो आप देखिए कि लगभग लगभग तैंतीस सीटें बच रही है, तैंतीस सीटें बच रही है। तो मे बी अगर जो हमने बच्चे कैलकुलेट ना किए हो, हमारे डेटाबेस में ना हो, वो तैंतीस हो एंड तैंतीस ही होंगे मेरे ख्याल से, उससे ज़्यादा नहीं होंगे, क्योंकि हमने मैक्सिमम कोचिंग्स के और मैक्सिमम जगहों पे कवर कर लिया। तो आप ये मान के चल सकते हैं, तो आप ये मान के चल सकते हैं कि यहाँ पर चीज़ एक होगी, यहाँ पर आपको 630 के अराउंड कट ऑफ देखने को मिलेगा। मेरे ख्याल से 630 सेफ है, बाकी इज़्ज़त रखने वाला अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला पे आप बाकी होप डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर किसी को डराने नहीं आया हूँ, ना फेक होप देने आया हूँ। जितना मैंने डेटाबेस निकाला उस हिसाब से मेरे को लगता है कि 630 के 630 अगर आप थोड़ा सेफ ही मानो, 99% सेफ है, तो 630 के अराउंड ही कट ऑफ होगा, प्लस माइनस भी हो सकता है थोड़ा बहुत, तो आप वो भी ध्यान रखिए। अब लड़कियों का मैं फाइनली बता दे, देता हूँ, जब हम सारा कुछ माइनस करेंगे तो ए क्योंकि सीट्स माइनस करके जो 600 प्लस बच्चे आ रहे हैं तो वो आ रहे हैं 260। तो जो ये 260 बच्चे आ रहे हैं इनमें से वन वन एट्टी वन आ रहे हैं बॉयज़, वन एट्टी वन आ रहे हैं बॉयज़ और सेवेंटी नाइन आ रही है गर्ल्स। तो आप इधर ध्यान इधर अब थोड़ा ध्यान रखिए कि for example it's like seventy nine girls and मैं आपको दिखाता हूँ one eighty seven minus seventy nine. तो तो ये जो 600 प्लस वाला सिनेरियो मैं आपको बता रहा हूँ, 600 प्लस जो हमारे पास टोटल बच्चे आ रहे हैं वो आ रहे हैं 260 मेरे लिस्ट में, 260 तो इस लिस्ट में तो 260 में से आ, जो मैक्सिमम आ रहे हैं 181 बॉयज़ आ रहे हैं एंड सेवेंटी नाइन लड़कियाँ आ रही है। तो अगर हम मतलब ये हम ए आई क्यू के ट्वेंटी सिक्स कंसिडर करके बता रहे हैं, तो अगर हम ये सेवेंटी नाइन वन एट्टी सेवन ये टोटल कंसिडर करके हम चीज़ एक देखें तो यहाँ पर वन हंड्रेड एट सीट्स बचती है। तो फॉर एग् मेरे ख्याल से फाइव सेवेंटी से लेके सिक्स हंड्रेड तक अगर हम वन हंड्रेड एट सीट्स छोड़ दे तो बच बच जाएगी बहुत। तो हम ये भी एज्यूम कर सकते हैं कि हमारे पास तीस तीस पैंतीस चालीस बच्चों का डेटा नहीं है। चालीस बच्चों का डेटा अगर हमारे पास नहीं है तो हो गया, बच गई सीटें सिक्सटी एट। तो सिक्सटी एट बच्चे तो फाइव सेवेंटी से लेके सिक्स हंड्रेड में तो फिट हो जाएंगे। तो मेरे ख्याल से कट ऑफ लड़कियों का फाइव सेवेंटी से के अराउंड या थोड़ा बहुत कम ही होगा। तो फाइव सेवेंटी पे नाइन्टी नाइन परसेंट आप अपने आप को सेफ कंसिडर कीजिए। और वन मोर थिंग मैं आपको चीज़ एक बता देता हूँ, one more thing it's like कि एक चीज़ आप ध्यान रखें, मैंने इससे पहले वीडियो बता बनाई थी, उसमें मैंने ए आई क्यू का बताया था। अगर आप उसी के हिसाब से ए आई क्यू में पार्टिसिपेट करेंगे तो बहुत ज़्यादा कश्मीरी बच्चे पहुंच सकते हैं, जे एंड के के बच्चे और मेडिकल कॉलेज में पहुंच सकते हैं और कट ऑफ और कम हो सकता है। और डरने की कोई बात नहीं है, मैं भी आ सकता हूँ, डरा सकता हूँ, बट आप डरिए मत। I am not here to play with your emotions. You can go and check this and I think this will be the cut off. बाकी इज़्ज़त देने वाला अल्लाह ताला है। बस एक चीज़ कीजिए, नमाज़ पढ़िए, दुआ कीजिए, बस इतना कट ऑफ होगा एंड होपफुली इससे कम हो, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि और मेरे भाई मेडिकल कॉलेज में पहुँचे और बाकी कैटेगरीज और एसकॉम्स एसकॉम्स का भी मैं बता दूंगा। तो ह्यूमन एरर हो सकते हैं, आप आ सकते हैं at the rate of the Rehan Iqbal मेरे को फॉलो कर सकते हैं, क्यों और सब्सक्राइब करना भी कंसिडर कर सकते हैं और वीडियो शेयर भी कर सकते हैं। और गूगल फॉर्म नीचे है, मे बी और आपको लगे गूगल फॉर्म में और थोड़ी डिटेल भर के हम थोड़ा और निकाल सकते हैं अगर मेरे को लगा कि हाँ मुनासिब है, वरना मेरे को लग रहा है किसी रेंज के अंडर कट ऑफ होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, दुआओं में याद रखिए, तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।